साथियों, जैसा कि बहुत सारी ट्रेनों में ऑलरेडी LHB डिब्बे या फिर लाल वाले डिब्बे लगाए जा चुके हैं और बहुत सारी ऐसी ट्रेनें हैं जिनमें अभी LHB के डिब्बे लगाए जाने बाकी हैं। आज मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसी ट्रेन के बारे में जिसमें कि अब LHB के डिब्बे लगने वाले हैं, मतलब इस ट्रेन को अब LHB के डिब्बे मिलने वाले हैं। तो साथियों, बहुत अच्छी बात है ये। जो लोग इस ट्रेन में यात्रा करते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ है, क्योंकि LHB डिब्बे मिलने से सीटें बढ़ जाती हैं ट्रेन में और ट्रेन LHB coaches काफ़ी अच्छे भी होते हैं, स्पीड भी इनकी ज़्यादा अच्छी होती है और सेफ्टी भी काफ़ी अच्छी होती है। तो चलिए देरी ना करते हुए मैं आपको बताता हूँ कि आखिर ये ट्रेन कौन सी है। साथियों, train number double two four eight one या double two four eight two, Jodhpur Delhi Sarai Rohilla Jodhpur. तो साथियों, आप समझ ही गए कि जोधपुर से दिल्ली सराय रोहिला और दिल्ली सराय रोहिला से जोधपुर ये ट्रेन है। साथियों, इस ट्रेन में जोधपुर से 10 अक्टूबर 2023 से और दिल्ली सराय रोहिला से 11 अक्टूबर 2023 से इसमें LHB के डब्बे लगेंगे। रुकिए, अभी जरा एक चीज बाकी है इसमें, जरा ये तो देख लीजिए कि कौन-कौन से डब्बे इसमें लगेंगे, कितने डब्बे लगेंगे, मतलब एसी थ्री टीयर, स्लीपर और ये सारे कितने डब्बे लगेंगे, इसकी क्वांटिटी तो जरा देख लीजिए। साथियों, अगर हम बात करें इसमें रैक की, LHB रैक की, तो फर्स्ट एसी का इसमें एक कोच होगा, सेकंड एसी के इसमें दो कोच होंगे, थर्ड एसी के इसमें चार कोच होंगे और थर्ड एसी इकोनॉमी के भी इसमें दो कोचेस होंगे। तो थर्ड एसी इकोनॉमी ने वापसी कर ली है। इसके अलावा स्लीपर क्लास की बात करें तो साथियों इसमें सात कोचेस होंगे, अच्छी बात है, सात डिब्बे हैं स्लीपर के, बहुत बड़ी बात है। चार डब्बे होंगे इसमें जनरल के, जी हाँ साथियों, जनरल के भी इसमें चार डब्बे होंगे और दो पावर कार के डब्बे होंगे, तो टोटल हो गए बाईस डब्बे। तो स्लीपर के सात डिब्बे हैं, थर्ड एसी इकोनॉमी का भी आपको मौका मिल रहा है इसमें, थर्ड एसी के भी कोचेस लग रहे हैं। तो देरी किस बात की, ट्रेन टिकट बुक करिए और अपनी जर्नी को पूरा कीजिए। Jodhpur Delhi Sarai Rohilla Jodhpur. Thank you for watching this video.